हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम REKIB AFREDI है, मेरे चैनल में आप लोगों को फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोग के कमेंट के ऊपर डिपेंड करके बना रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे भाइयों का मेरे पास कमेंट आ रहा था कि भैया जो नॉर्मलाइजेशन मार्क होता है वो किस टाइप से दिया जाता है, कितना हमें नॉर्मलाइजेशन मार्क मिलेगा, कैसे दिया जाता है एंड ये नॉर्मलाइजेशन मार्क होता क्या है। तो इस टाइप से बहुत सारी कॉमेंट आ रहा था मेरे पास, तो इसीलिए ये वीडियो आप लोग के लिए बनाया। वीडियो को अच्छे से जरूर देखना। नॉर्मलाइजेशन वाला जो मार्क है वो कैसे दिया जाता है, कितना दिया जाता है, ये कैसे चेक किया जाता है कि आपको नॉर्मलाइजेशन मार्क मिलेगा या नहीं मिलेगा, वो कैसे चेक किया जाता है, तो इस वीडियो के अंदर आप लोग को बताया जाएगा। वीडियो को अच्छे से जरूर देखना। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ठीक है। बहुत सारे भाइयों का मेरे पास कमेंट आ रहा था आसाम का, তো অসমৰ বহুত ল'ৰা ছোৱালীয়ে মোক কমেণ্ট কৰি আছিলে যে অসমৰ কাট অফ কিমান যাব, तो आसाम का कट ऑफ कितना जाएगा, इस टाइप से कमेंट आ रहा था। तो इसीलिए मैं बोलना चाहूँगा, যদি আপোনালোক অসমৰ হয় তেন্তে হ'লে মই এটা পোল ৰাখিছোঁ। চ' ইয়াতে আপোনালোকে কমেণ্ট কৰিব, ইয়াতে আপোনালোকে ভোট কৰিব যে আপোনাক মাৰ্ক কিমান পাইছে, আপুনি মাৰ্ক কিমান পাইছে, মানে এছ এছ চি যিটো এনচাৰ কি বৰ্তমান আহিছে সেই এনচাৰ কিত আপোনাৰ মাৰ্ক কিমান আছে আৰু সেইটো যিটো নিগেটিভ মাৰ্কিং কৰাৰ পিছত আপোনাৰ মাৰ্ক কিমান হ'ল সেইটো ইয়াতে আপোনালোকে ভোট কৰিব, তলতে আপোনালোকে কমেণ্ট কৰি দিব। তেতিয়া মই আপোনালোকৰ এখন কাট অফ বনাবলৈ সুবিধা হ'ব আৰু আপোনালোকৰ এটা আইডিয়া হৈ যাব যে ইমানমান কাট অফ যাব বুলি আপোনালোকৰ এটা আইডিয়া হৈ যাব, ঠিক আছে। तो इस वीडियो के अंदर आप लोगों को मैं ये बताऊंगा कि नॉर्मलाइजेशन होता क्या है और नॉर्मलाइजेशन किस टाइप से दिया जाता है, ये सब आप लोगों को बताने वाला हूँ। वीडियो को अच्छे से जरूर देखना। उससे पहले दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि जब भी सिर्फ की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचा जाएगा तो आप लोगों को नोटिफिकेशन तभी मिलेगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखोगे, ठीक है। तो दोस्तों नॉर्मलाइजेशन मार्क क्यों दिया जाता है, जैसे कि दोस्तों आप लोग को एक बात तो पता होगा, SSC GD का जो एग्जाम होता है वो कितना दिन का होता है। मान लो एक महीना एग्जाम चलता है, ठीक है। तो एक महीने के अंदर कितने, कितना शिफ्ट में एग्जाम होता है आपको पता होगा, एक एक दिन में तीन तीन शिफ्ट में एग्जाम होता है। एक सुबह की वक्त, एक दोपहर की वक्त, एक शाम की वक्त, तीन शिफ्ट में एग्जाम होता है। तो तीनों शिफ्ट में एग्जाम होता है, तीनों शिफ्ट में तो जो एग्जाम होता है, जो पेपर होता है वो अलग अलग होता है। तो पूरे महीने में जितना भी एग्जाम होता है सभी का जो पेपर है वो अलग अलग होता है। क्वेश्चंस तो एक मिल सकता है लेकिन पूरा पेपर आप नहीं मिलेगा, कोई भी पेपर किसी भी पेपर से नहीं मिलता है। तो क्या होता है, मतलब आप मान लो एक महीना एग्जाम चलेगा, अब एक एक दिन में तीन तीन शिफ्ट में एग्जाम होगा, तो टोटल पेपर कितना हुआ, ऑलमोस्ट नाइन्टी पेपर हो गया। एक दिन में तीन तीन पेपर, एक महीना थर्टी डेज का, तो नाइन्टी पेपर, एक मतलब एग्जाम्पल के लिए आप लोगों को बता रहा हूँ। तो नाइन्टी पेपर जो होगा, सभी पेपर अगर अलग अलग रहेगा तो मतलब कैंडिडेट तो मतलब ऐसा होगा कि सभी पेपर कई सारे ऐसा पेपर होगा जिसमें क्वेश्चन थोड़ा हल्का होगा, कई सारे ऐसा पेपर भी होगा जिसमें क्वेश्चन थोड़ा हार्ड होगा। तो हार्ड एंड मतलब जो हार्ड क्वेश्चन पेपर एंड हल्का क्वेश्चन पेपर वो कैसा पता चलता है, मैं वो भी आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। तो हार्ड होता है, कभी-कभी हल्का होता है, तो इसीलिए दोस्तों उसको नॉर्मलाइजेशन किया जाता है, ठीक है। सभी पेपर एक जैसा किया जाता है, ठीक है। तो नॉर्मलाइजेशन कैसे देखा जाता है मैं आपको वो बताऊंगा, ठीक है। तो आप मान लो एक दिन में तीन शिफ्ट में एग्जाम होता है, फर्स्ट सुबह की सुबह, सुबह एक शिफ्ट में, मतलब आप सुबह की एक, सुबह की एक पेपर, दोपहर की एक पेपर, मतलब शाम की तीन पेपर में एग्जाम होता है, ठीक है। तो आप मान लो ये मतलब सुबह हंड्रेड कैंडिडेट ने, हंड्रेड स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, दोपहर में हंड्रेड स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, मतलब आज शाम को तीन, हंड्रेड स्टूडेंट ने एग्जाम दिया।
मान लो, ठीक है, तो आप मान लो सुबह के वक्त जो एग्ज़ाम हुआ है उस पेपर को बहुत हार्ड था। वो हार्ड कैसे पता चलता है? मान लो हंड्रेड स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया, हंड्रेड में से सेवेंटी परसेंट स्टूडेंट, यानी कि अब मान लो सेवेंटी स्टूडेंट, तो सेवेंटी स्टूडेंट का अगर पेपर में अच्छा मार्क मिलता है, मतलब आप मान लो सुबह के वक्त जो एग्ज़ाम हुआ है उसमें हंड्रेड स्टूडेंट में से सेवेंटी परसेंट स्टूडेंट का अच्छा मार्क मिला है, मतलब उस पेपर के अंदर अच्छा उनको मार्क मिला, ठीक है, तो बहुत अच्छा, अगर अच्छा मतलब थोड़ा बहुत अच्छा मार्क मिला तो ये माना जाएगा कि पेपर नॉर्मल है। अगर उसको बहुत सेवेंटी परसेंट कैंडिडेट का बहुत अच्छा मार्क मिला उन लोगों को, तो ये माना जाएगा कि ये जो पेपर है ये हार्ड पेपर नहीं है, ये थोड़ा नॉर्मल मतलब बहुत नॉर्मल पेपर है। तो इसीलिए सेवेंटी परसेंट कैंडिडेट का बहुत अच्छा मार्क इसीलिए मिला क्योंकि ये पेपर बहुत हार्ड नहीं है और बहुत नॉर्मल है, तो इसीलिए बहुत अच्छा मार्क मिला कैंडिडेट को सेवेंटी परसेंट। अगर मान लो दोपहर की जो वक्त है उसमें जितना भी कैंडिडेट है उसका जो पेपर है उनमें से सेवेंटी परसेंट कैंडिडेट, दोपहर की जो शिफ्ट है उसमें हंड्रेड स्टूडेंट में से सेवेंटी परसेंट स्टूडेंट का मार्क मतलब इतना अच्छा नहीं है, मतलब सभी को थर्टी फोर्टी थर्टी फोर्टी इतना मार्क मिला, आप मान लो थर्टी फोर्टी इतना मार्क मिला, तो वो पेपर जो है वो हार्ड है, तो इसीलिए सेवेंटी परसेंट कैंडिडेट का मार्क कम मिला, ठीक है। अब मान लो जो शाम की वो पेपर है उसमें कैंडिडेट का दोस्तों मान लो सेवेंटी परसेंट कैंडिडेट का स्टूडेंट का मार्क अच्छा खासा मतलब नॉर्मल, मतलब फिफ्टी परसेंट मार्क उन लोगों को मिल गया, ठीक है। तो अभी क्या देखा जाएगा, जो मान लो फर्स्ट शिफ्ट में बहुत हार्ड है और फर्स्ट शिफ्ट में बहुत नॉर्मल है, तो इसीलिए उन लोगों को एट्टी परसेंट मार्क मिला, मतलब एट्टी एट्टी मार्क मिला। अब मान लो एट्टी एट्टी मार्क मिला, सेवेंटी परसेंट कैंडिडेट को एट्टी एट्टी मार्क मिला, बाकी थर्टी परसेंट को थोड़ा बहुत कम मिला। सेकेंड शिफ्ट में जो कैंडिडेट है उन लोगों को बहुत मतलब सेवेंटी परसेंट कैंडिडेट का मार्क थर्टी से नीचे है, ठीक है, सेवेंटी परसेंट कैंडिडेट का मार्क थर्टी से नीचे है। और थर्ड शिफ्ट वाला जो कैंडिडेट है उन लोगों का सबका मतलब फिफ्टी परसेंट मार्क उन लोगों को मिला। तो अब क्या होगा दोस्तों, जो फर्स्ट शिफ्ट वाला कैंडिडेट है उन लोगों को एट्टी परसेंट मिला ना, तो उनमें से थोड़ा बहुत मार्क उन लोगों से काट लिया जाएगा। और सेकेंड शिफ्ट में बहुत कम मार्क मिला थर्टी से नीचे ना, उन लोगों को थोड़ा बहुत नॉर्मलाइजेशन मार्क दे दिया जाएगा। तो उससे क्या होगा दोस्तों, थोड़ा बहुत बैलेंस बन जाएगा ना, क्योंकि थर्ड शिफ्ट में फिफ्टी परसेंट है तो सेकंड शिफ्ट में थोड़ा बहुत बैलेंस बन जाए और थर्ड शिफ्ट पर थोड़ा नीचे आ जाएगा तो एक जैसा पेपर बन जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप से दोस्तों नॉर्मलाइजेशन चेक किया जाता है। तो इस टाइप से देखा जाता है पूरी महीने के अंदर जितना भी एग्जाम हुआ है सभी एग्जामों का पेपर देखा जाएगा। उनमें से दोस्तों जिस पेपर में सेवेंटी परसेंट कैंडिडेट को अच्छा मार्क मिला उनको मतलब अच्छा मार्क मिलेगा, तो हो सकता है बहुत अच्छा मार्क मिलेगा तब काट लिया जाएगा। अगर बहुत अच्छा मार्क नहीं मिलेगा तो मतलब थोड़ा नॉर्मल तो शायद हो सकता है का नहीं काटा जाएगा। अगर बहुत मतलब बहुत अच्छा मार्क मिलेगा ना तो थोड़ा बहुत मार्क शायद काट लिया जाएगा, ठीक है। अगर अगर आपका शिफ्ट हार्ड रहेगा ना तभी आप लोगों को नॉर्मलाइजेशन मार्क मिलेगा, नहीं तो आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। एंड दोस्तों बहुत भाइयों का कमेंट था कि नॉर्मलाइजेशन मार्क कितना मिलेगा, तो नॉर्मलाइजेशन मार्क वैसे के लिए कितना मिलता है, मतलब दो तीन चार पाँच, मतलब मैक्सिमम टेन तक मिलता है। इस बार हो सकता है आपको ट्वेंटी तक मिल जाएगा, ठीक है। तो क्योंकि पर क्वेश्चन टू मार्क ना, तो इसीलिए आपका हो सकता है इस बार नॉर्मलाइजेशन जो मार्क है वो ट्वेंटी भी मिल सकता है आप लोगों को, ठीक है। मतलब वन से लेके ट्वेंटी के बीच में आपको कोई भी आपको एक नॉर्मलाइजेशन मार्क आपको मिल जाएगा, ठीक है। वो ऐसा नहीं कि आपको टू दिया जाएगा उसको थ्री दिया जाएगा, ऐसा नहीं होता है। ये दोस्तों आपका शिफ्ट का पेपर कैसा रहा, सेवेंटी परसेंट कैंडिडेट को कितना मार्क मिला, वो सब देखने के बाद ही आपको मार्क मिलेगा, ठीक है। एंड।
तो गाइज मैंने अभी जो भी बोला I hope आप लोगों को थोड़ा बहुत तो समझ में आ गया होगा। अगर आप लोग को समझ में आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि जब भी इसी टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचाया जाएगा तो आप लोग को नोटिफिकेशन तभी मिलेगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखोगे। वीडियो देखने के लिए thank you, जय हिंद।